डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट करने जा रहे हैं exercise 1.5 class ninth NCERT maths में से। ऑलरेडी फोर एक्सरसाइज हम कर चुके हैं और पिछली जो एक्सरसाइज थी उसमें हमने रैशनल और इरेशनल दोनों ही नंबर के बारे में अच्छे से स्टडी भी किया था। तो इस एक्सरसाइज में हमें क्या करना है, classify the following numbers as rational और इरेशनल। मतलब ये जो गिवन नंबर्स हैं इनमें से कौन से नंबर हमारे रैशनल हैं और कौन से इरेशनल हैं ये हमें बताना है। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे है टू माइनस रूट फाइव। तो आपने याद रखना है irrational number वो होते हैं जिनकी डेसिमल एक्सपेंशन ना तो टर्मिनेट होती है, मतलब आगे तक वो डिवाइड होते ही रहते हैं, रिमाइंडर जीरो नहीं आता है, टर्मिनेट नहीं होती है और ना ही वो रिपीटिंग होते हैं। तो ऐसे नंबर्स को हम बोलते हैं irrational number. और रूट वाले जो अंडर रूट में नंबर्स होंगे जो तो कंप्लीट स्क्वायर रूट वाले हैं, जैसे फोर का स्क्वायर रूट आता है टू, तो वो तो होगा रैशनल नंबर। लेकिन कुछ नंबर जैसे रूट फाइव है, ऑलरेडी हमने प्रूव भी किया है पिछली एक्सरसाइजेज में, तो रूट फाइव जो है वो irrational number है। अब क्योंकि रूट फाइव irrational है इसलिए टू माइनस रूट फाइव भी क्या होगा, इरेशनल। तो यहाँ लिखेंगे हम because root five is irrational, irrational so two minus root five is also irrational. ठीक है, इस वे में आपको इसका आंसर देना है बेटे। नेक्स्ट वाला आप देखें three plus under root twenty three minus under root twenty three. तो इसकी अगर ब्रैकेट आप ओपन करते हो तो यहाँ पे twenty three minus root twenty three, तो ये बेटा कैंसिल हो जाएगा तो थ्री बचेगा, तो ये है रैशनल नंबर, तो ये हो जाएगा आपका रैशनल नंबर। नेक्स्ट आप देखें यहाँ पे टू और डिवाइड बाय सेवन है, under root seven under root seven, ये तो हो जाएगा कैंसिल, तो टू बाई सेवन बचा तो ये आ जाएगा आपका रैशनल नंबर। ठीक है, रैशनल नंबर। उसके बाद बेटे आप देखें one by under root two है और अंडर रूट टू को हम ऑलरेडी इरेशनल प्रूव कर चुके हैं। Under root five, under root three, under root two, ठीक है, ये सारे जो है इरेशनल है बेटे। तो आप इसको जो है अगर आप थोड़ा रिफॉर्म करो इसको तो आप इस तरह से लिख सकते हो under root two by under root two multiply by under root two, means हमने रूट टू से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, तो ये स्टेटमेंट बन जाएगी root two divide by two. ठीक है, अब रूट टू जो है वो irrational number है, तो ये कंप्लीट नंबर भी क्या होगा, इरेशनल ही होगा। तो हमें इसको इरेशनल बेटे बताना है, इरेशनल। ठीक है, नेक्स्ट वाला पाई आ गया, तो पाई आपको पहले ही पता है, पाई जो है irrational number है, इसकी डेसिमल एक्सपेंशन ना तो रिपीटिंग है ना ही टर्मिनेटिंग है। ठीक है, आप पाई को 22 बाई सेवन जो आपकी वैल्यू होती है, वैसे कहने को तो आपको बोल देते हैं 3.14 है बेटे, ये 14 नहीं है, ये आगे तक चलती रहती है, टर्मिनेट नहीं होती है। तो because pi is an irrational number, irrational number, so 2 pi is also an irrational number. ठीक है, इस वे में आपने इसको आंसर देना है बेटे। तो ये था आपका कंप्लीट फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं सेकंड देखते हैं स्टूडेंट। सेकंड में है simplify each of the following expression. नीचे जो चार एक्सप्रेशन दिए गए हैं उनको हमें सॉल्व करना है बेटे। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट रखनी है कि यहाँ पे कोई आइडेंटिटी यूज नहीं होती है। वैसे आइडेंटिटीज होती है हमारे पास तीन identity, A plus B whole square, A minus B whole square, A plus B A minus B, इन तीनों का हम यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो कोई भी आइडेंटिटी आपकी यूज नहीं होगी। तो आप देखिए थ्री की मल्टीप्लाई, फर्स्ट नंबर को दोनों से मल्टीप्लाई करना है आपने, थ्री को करेंगे टू से, थ्री टू जो है सिक्स, प्लस फिर आप करेंगे थ्री को नेक्स्ट नंबर से रूट टू से, तो ये आ जाएगा थ्री रूट टू। फिर आप रूट थ्री को टू से करेंगे बेटे, तो यहाँ पे बनेगा प्लस टू रूट थ्री, और फिर रूट थ्री को रूट टू से करेंगे आप, तो प्लस, अब दोनों अंडर रूट में है तो रूट सिक्स हो जाएगा बेटे। ठीक है, तो ये आपका फाइनल आंसर बनेगा, क्योंकि कोई भी रूट वाली स्टेटमेंट सेम नहीं है तो आगे हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, वैसे यहाँ पे आइडेंटिटी यूज हो रही है बेटे, थ्री और रूट थ्री, थ्री और रूट थ्री दोनों सेम है, तो आपको यहाँ देखना है ये प्लस का है ये माइनस का है। तो आइडेंटिटी बेटे होती है हमारे पास A plus B A minus B is equal to A square minus B square. That means अगर फर्स्ट और सेकंड वाले का स्क्वायर है दोनों का, तो हम जो है यहाँ पे लिख सकते हैं फर्स्ट का स्क्वायर माइनस सेकंड का स्क्वायर। तो आप देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट है थ्री, तो आप लिखेंगे थ्री स्क्वायर माइनस, और सेकंड स्टेटमेंट है रूट थ्री, इसका भी स्क्वायर करेंगे हम, तो थ्री स्क्वायर हो जाएगा बेटे नाइन माइनस, यहाँ पर स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, तो ये आ जाएगा थ्री, तो आंसर आ जाएगा सिक्स। ठीक है, तो इसका आंसर बनेगा सिक्स। नेक्स्ट करते हैं बेटे थर्ड पार्ट, इसमें A plus B whole square है बेटे। ठीक है, तो होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी जो होती है वो होती है A plus B whole square, ये होता है A square plus two A B plus B square. ठीक है, तो इस आइडेंटिटी का हमें यूज करना है। यहाँ पर ए का मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट जो है फर्स्ट का स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट फाइव और इसका करेंगे बेटे square plus two A B, दो से दोनों को multiply, two multiply by root five multiply by root two. ठीक है, उसके बाद सेकंड का square plus root two square, यहां पर स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल तो फाइव बचेगा, यहां पर टू एज it is और इन दोनों की मल्टीप्लाई हो जाएगी बेटे, फाइव टू ज़ा टेन, अंडर रूट टेन प्लस यहाँ पे स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल तो टू, फाइव और टू हो जाएगा बेटे seven, seven plus two under root ten, ये आपका फाइनल आंसर है। नेक्स्ट वाले में आप देखें यहाँ पे root five, root five, under root two, under root two और माइनस प्लस है तो फिर से वही आइडेंटिटी यूज करेंगे आप, A square minus B square, तो आप लिखेंगे root five square minus root two square, ठीक है। स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, तो ये आ जाएगा फाइव माइनस स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल टू, तो आंसर बचेगा बेटे थ्री। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड। नेक्स्ट करते हैं थर्ड। नेक्स्ट है बेटे थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन जो है वो थियोरेटिकल बेस्ड है, इतना उसमें कैलकुलेशन नहीं करनी है हमें। Recall pi is defined as ratio of circumference of a circle to its diameter. वैसे भी हमें पता है जो पाई की वैल्यू होती है नॉर्मली आप लोग यूज करते हैं twenty two by seven, sorry twenty two by seven और थ्री पॉइंट वन फोर आपको यूज करने के लिए कहा जाता है। ये बेटा अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है, it is not a exact value, ठीक है। तो हमें बोल रखे हैं कि पाई अगर आप देखेंगे तो पाई जो है वो सरकमफ्रेंस और, अ, डायमीटर का रेशियो है। ऐसा क्यों? आपको पता होगा सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला टू पाई आर आप लोगों ने पढ़ा हुआ है और डायमीटर होता है डबल ऑफ रेडियस, तो टू से टू कैंसिल करो, रेडियस से रेडियस, तो पाई बच रहा है ना। तो इसीलिए बोल रहे हैं कि it is the ratio of circumference of circle to the diameter. This seem the, uh, to contradict the fact that pi is irrational. अब क्योंकि हम इसको इस तरह से लिख रहे हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो ये कॉन्ट्राडिक्शन है, ये अपोज कर रहा है इस फैक्ट को कि पाई इरेशनल है। हम सबको पता है पाई जो है वो तो irrational number है, मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में भी बोला इरेशनल है। तो ये कैसे हो सकता है, how will you resolve this contradiction? तो आप इस कॉन्ट्राडिक्शन को कैसे रिजॉल्व करेंगे? तो आपको सिंपल सी इसमें लाइनिंग देनी है बेटे कि यहाँ पर कोई कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है। तो आंसर आप इस तरह से लिखेंगे, there is no contradiction, contradiction कोई भी यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है। अगर आप इसको जो है मापते हो, अगर आप जैसे सर्कल की ये जो सर्कुलरिटी होती है बेटे, ये, ये वाली जो सर्कुलर लेंथ होती है, अगर आप इसको स्केल से या किसी इंस्ट्रूमेंट से मेजर करोगे तो एग्जैक्ट वैल्यू हम नहीं ले सकते हैं। तो हम मैं यहाँ पे लिखूँगा if we use, if we measure, if we measure the, if we measure the length, length with, length with a scale or an other instrument, या फिर किसी अ-, अदर इंस्ट्रूमेंट से हम मेजर करते हैं तो we instrument we, we only obtain an approximate value, approximate value, ठीक है, हम सिर्फ अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो है वो ले सकते हैं अगर हम स्केल से लेंथ को मेजर करते हैं तो। We never get, we can never we can never obtain exact exact value. ठीक है, we can never obtain exact value, हम बिल्कुल एग्जैक्ट वैल्यू जो है वो नहीं ऑब्टेन कर सकते हैं। तो ये जो है इस तरह से आपने इसका आंसर देना है। So pi, so pi is an irrational, sorry यहाँ पे लिख देते हैं irrational, so pi is an irrational number. ठीक है, इस वे में आपकी आंसरिंग जो होगी थर्ड क्वेश्चन के लिए। ठीक है, there is no contradiction, we can measure the length with a scale और अनदर इंस्ट्रूमेंट। अगर हम मेजर करते हैं किसी स्केल से या किसी इंस्ट्रूमेंट से, we only obtain an approximate value, तो हमें सिर्फ अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मिलती है सी और डी की। तो, uh, we can never obtain exact value, हम कभी भी एग्जैक्ट वैल्यू जो है वो ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं, इसीलिए पाई जो है irrational number हो।
नेक्स्ट बेटे फोर्थ क्वेश्चन, तो इसमें है रिप्रेजेंट द, uh, नंबर जो हमारा है गिवन, uh, under root nine point three on number line. अब वैसे जो नॉर्मल नंबर होते हैं 9.3 वो आपने रिप्रेजेंट किया होगा बेटे नंबर लाइन के ऊपर, वो हम सबको पता है। लेकिन अगर हमें रूट वाला नंबर जो है रिप्रेजेंट करना है तो वो कैसे होगा, तो उसको हम इस, अ, क्वेश्चन में सीखेंगे बेटे कैसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें एक नंबर लाइन बनानी होगी बेटे, जितना अंडर रूट में नंबर है उतनी ही नंबर लाइन आपको प्रिपेयर करनी है। ठीक है, तो जहाँ जैसे यहाँ पर अंडर रूट में है 9.3, तो पहले हम 9.3 स्केल के साथ लाइन जो है वो ड्रॉ करेंगे। 9.3 होनी चाहिए बेटे, 9.3, तो यहाँ तक 9 हो गया आपका, और 9.3 तक आपको एग्जैक्टली 9.3 तक जो है लाइन लेनी है। अब इसका हम कुछ भी नाम दे देंगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ओ और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं बी। ठीक है, इस पॉइंट पे मैंने नाम दिया बी। अब ये है बेटे 9.3, तो साइड में हम कंस्ट्रक्शन भी लिखते रहते हैं। ओ बी, स्टेप 1 में हमने ओ बी बनाई बेटे 9.3। स्टेप 2 बेटे आपको क्या करना है, आपको इसको 1 सेंटीमीटर 1 यूनिट जो है एक्सटेंड करना है आगे की तरफ। ठीक है, तो मैं यहाँ से स्केल रख के 1 यूनिट जो है इसको आगे एक्सटेंड करूँगा। मैं अलग कलर का पेन ले रहा हूँ, आपने पेंसिल के साथ सारा वर्क करना है बेटे, क्योंकि ताकि आपको एक एक पॉइंट विजिबल रहे। और इस पॉइंट को मैं लेता हूँ बेटे सी। ठीक है, मैंने इस पॉइंट को लिया सी। वैसे इस लाइन को और भी आपने एक्सपेंड करना है आगे, लेकिन फिलहाल इतना रखना है इसको। अब आपको क्या करना है बेटे, ये जो एक्सटेंड किया हमने, तो यहाँ पे मैं कंस्ट्रक्शन में बी सी लूँगा बेटे। बी सी मैंने ली है 1 सेंटीमीटर। ठीक है, ये थी 9.3 सेंटीमीटर और बी सी 1 सेंटीमीटर। अब आपको इसका सेंटर फाइंड आउट करना है, इस लाइन का सेंटर कहाँ पर है। तो सेंटर बेटे हम फाइंड आउट कैसे करते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से। तो आपने हाफ से ज़्यादा प्रकार ओपन करनी है, हाफ से ज़्यादा इस तरह से एक कट आपने ऊपर लगाना है और यहाँ से एक कट नीचे लगाना है, ठीक है। सेम वे में ओ से आपको इसको क्रॉस करना है, एक यहाँ से ऊपर और एक यहीं से ओ से बेटे आपको लगाना है नीचे, ठीक है। इस वे में आपने जो है इसकी कंस्ट्रक्शन करनी है। इसको मैं थोड़ा डार्क कर देता हूँ। अब आप इसको ज्वाइन करेंगे बेटे तो ये हमारा सेंटर हमें मिलेगा। तो मैं इसको डॉटेड कर रहा हूँ क्योंकि हमने सिर्फ सेंटर फाइंड आउट करना था, तो ये हमारा सेंटर, इसको मैं नाम दे देता हूँ डी, ठीक है। इसको मैंने नाम दिया डी पॉइंट। अब इस सेंटर को आपने सेंटर मान के और ओडी को रेडियस लेके, ठीक है, ओडी को रेडियस लेके आपने जो है सेमी सर्कल ड्रॉ करना है बेटे। इस स्टेटमेंट के अंदर तक चला गया तो आपने ध्यान रखना है इस चीज़ का। इस तरह से आपने एक जो है सेमी सर्कल ड्रॉ करना है। आपका ये बन गया सेमी सर्कल, ठीक है। अब आपको बेटे क्या करना है, अब ओडी हमारा सेंटर, मतलब रेडियस हमने ली सेमी सर्कल ओडी। इसके बाद आपको बी पॉइंट जो है यहाँ पर, क्योंकि 9.3 हमारी बी तक थी, है ना, बी तक 9.3 थी, यहाँ पे आपको परपेंडिकुलर बनाना है। इस तरह से प्रोटेक्टर का यूज करके आप बना सकते हैं परपेंडिकुलर। तो आप जो है यहाँ पर बनाएंगे बेटे परपेंडिकुलर, तो 90 का साइन हमारा यहाँ पे आ रहा है इस पॉइंट पे, तो इसको मैं ज्वाइन करूँगा तो ये हमारा बन जाएगा परपेंडिकुलर। इस तरह से बेटे आपको ड्रॉ करना है। अब ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा बेटे, जहाँ पे ये दोनों लाइन एक दूसरे को काट रही हैं, इसको आपने कुछ भी नाम देना है। फॉर एग्जांपल मैं इसको नेम देता हूँ ए, तो आपने ए पॉइंट बनाया। उसके बाद ए बनाने के बाद आपको जो है इस लाइन को फिर से एक्सटेंड करना है आगे, सी से आगे, ठीक है। इसको मैंने सी से आगे एक्सटेंड कर दिया। अब आपको ए बी जितनी जो है कंपास ओपन करनी है, ए से बी, ए से बी। अब यही जो हमारी है 9.3 होती है बेटे, इसको हमने नंबर लाइन पे लेके आना नीचे, तो हम यहाँ से इसको रोटेट करेंगे इस तरह से। सॉरी, इसको थोड़ा डार्क करते हैं, ठीक है, ध्यान से करना है आपने, पेंसिल का यूज़ करके करना है। तो ये बेटे आपका ये जो पॉइंट आएगा, ये वाला पॉइंट, इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने नाम दिया इसको ई, तो आपकी जो बी ई लाइन होगी बेटे, यहाँ से लेके यहाँ तक बी ई लाइन होगी, इसको आपने लिखना है कि ये आपकी लाइन है अंडर रूट 9.3, ठीक है, जो आपको रिप्रेजेंट करनी थी। तो कहाँ से कहाँ तक का डिस्टेंस है ये, बी से ई तक का बेटे, ठीक है। तो फुल एक बार रिवाइज करवाता हूँ आपको। सबसे पहले जो नंबर आपको रिप्रेजेंट करना है उतनी आपको नंबर लाइन बनानी है। नंबर लाइन बनाने के बाद आपको एक यूनिट जो है इसको एक्सटेंड करना है बी सी तक। फिर आपको इसका सेंटर फाइंड आउट करने के लिए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है बेटे। बाइसेक्टर बनाने के बाद जो सेंटर आएगा, यहाँ पे आपने कंपास रख के ओ डी या ओ सी जितनी प्रकार को ओपन करना है और सेमी सर्कल लगाना है। फिर जहाँ तक हमारी लाइन थी 9.3 तक थी, तो यहाँ से आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर, और जहाँ ये इस सेमी सर्कल को क्रॉस करेगा, ये हमारी होगी बेटे लेंथ अंडर रूट 9.3, और इतना ही आपने इस तरफ जो है इसको आ, सर्कल, जो सर्कल का पार्ट कैसे बनाना है आपने, ओ से सॉरी ए से बी तक कंपास को ओपन करके इसको ज्वाइन कर देना है। तो ये आपकी बन जाएगी length B E, B E is equal to under root nine point three. ठीक है बेटा, नेक्स्ट करते हैं।
नेक्स्ट है बेटे फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आप देखें rationalise the denominator of the following. नीचे जो डिनोमिनेटर्स हैं वो रूट वाले नंबर्स हमें दिए गए हैं, अंडर रूट वाले नंबर्स, तो उसको रैशनलाइज कैसे किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है बेटे, जो यहाँ पे अगर सिंगल स्टेटमेंट है तो उसी स्टेटमेंट से आप और डिवाइड, मल्टीप्लाई और डिवाइड, तो आप क्या करेंगे, अंडर रूट सेवन ऊपर अंडर रूट सेवन नीचे, ये होता है रैशनलाइजेशन। ऊपर वाले के ऊपर मल्टीप्लाई कर दो तो रूट सेवन को वन से करेंगे, root seven divide by root seven root seven, ये हो जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर। ठीक है, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा तो आंसर बनेगा आपका root seven divide by seven. ठीक है, नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट देखते हैं, इसमें डबल है तो आपने क्या करना है, साइन चेंज करके ऊपर नीचे करना है। ठीक है, साइन को चेंज करके, that means ये ऊपर जब हम रैशनलाइज इसको करेंगे तो आप लिखोगे root seven plus root six और यहाँ पे root seven plus root six. अब ऊपर तो वन है तो एज it is ये आएगा number root seven, sorry root seven plus root six divide by, यहाँ a minus b a plus b वाला फॉर्मूला जो है वो हम अप्लाई करते हैं, वो होता है a square minus b square, तो root seven square minus root six square. ठीक है, ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे भी स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा root seven plus root six divide by seven minus six, तो ये हो जाएगा वन, तो आंसर बनेगा आपका root seven plus root six. ठीक है, ये आपका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सेम यहाँ पे मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे किससे, इसका साइन चेंज करके, तो यहाँ जाएगा root five minus root two और यहाँ पे भी root five minus root two, तो ये हो जाएगा बेटे ऊपर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो as it is root five minus root two और divide by a square minus b square वाला formula root five square minus root two square. ठीक है, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, तो आंसर बनेगा आपका root five minus root two और डिवाइड बाय देखो फाइव माइनस टू तो फाइव माइनस टू हो जाएगा आपका थ्री। तो इसको वन बाई थ्री और साथ में ये लिख सकते हो एज it is, ये भी आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट वाले में फिर से स्टेटमेंट को चेंज करके करेंगे, root seven minus two divide by sorry plus two, root seven plus two. अब ऊपर तो एज it is आ जाएगा रूट सेवन प्लस टू और डिवाइड में क्या बनेगा, A square minus B square वाला हम फॉर्मूला यूज करेंगे, तो root seven square minus two square, root seven ये तो स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर बनेगा रूट सेवन से ऊपर वाली स्टेटमेंट एज it is आ जाएगी root seven plus two divide by seven as it is, two का स्क्वायर जो होता है वो होता है फोर, तो सेवन माइनस फोर करेंगे तो थ्री आ जाएगा, ठीक है। इसको आप एज it is भी छोड़ सकते हैं, इसको अगर आप और ज़्यादा चेंज करना चाहो तो two by three root seven by three अलग अलग से भी आप इसको दे सकते हो, ठीक है, ऐसे भी आप इसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बेटे आपका आंसर बन जाएगा फिफ्थ क्वेश्चन का। तो इसी के साथ ये आपकी एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है और भी नए नए videos आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहेंगे। नाइन्थ के मैथ के बाद टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ का भी हम जो मैथ है अपने चैनल पर अवेलेबल करवाएंगे आपको, तो देखते रहिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.